मिल जाता है और उसको एक मुद्दा बना लिया जाता है हलाकि देश में इतना जादे गरीबी है इतना जादे बिरोजगारी है इन नेताओं को हीर सिंग अपना कच्छा वाले फोटो को सोशल मीडिया पे वाइरल करते हैं सायद वही केमपेटिशन से दिपिका पाधकोन भी पाठक जैसे फिलिम के बेसर्वी जैसे गाले में काफी चर्चा में चल रही है और हाला कि इसमें कुछ नेताओं ने अपना मुदा बना करके इसे बाइकॉड करने के बाद कर रहे हैं जिसका नाम है पठान और कुछ दिर पहले पठान फिलीम का जो है एक गाना वाइरल होता है गाना दिया जाता है जिसका नाम होता है बेसरम बेसरम सौंग का नाम है और उस स रनमीर जैसे हरकत भी किया जाता है अंग परदर्सन भी किया जाता है जो गाना का नाम से ही पता चलता है बेशरम और कुछ हरकत भी वैसाही किया जाता है हमको यह पता नहीं चलता है कि दीपिका पाधुकोन के पती रनमीर सिंग और दीपिका पाधुकोन में जैसे जगरा हो हो गया हो कुछ ऐसा बात हो गया हो कि दोनों में केमपटीशन हो गया हो रनमीर सिंग अपना कच्छा वाले पोटो को सोशल मीडिया पे वाइरल करते हैं सायध में एक dependent से डीपिका पाधिकार Franken भी पाथक जैसे फिलीम के बेसर्वी जैसे गाने के में अपना बेसर्वी जैसे हरकत करके अपना अंग पर दर्शन करतीर cynics इस और बाइकॉड करने की बात यही गाना से आता है पाठक जैसे फिलिम को जो अभी तक आया ही नहीं और उसको बाइकॉड करने की बात चल रही है बाकि पांच मिनट का वीडियो है उसमें दीपिका पाधिकोन अलग-अलग कप्रे में अलग-बग दस कलर के कप्रे में आती है और अपना अंग परदर्शन करती है जैसा कि आप वीडियो में जा करके देख सकते हैं कि बेसर्मी नाम भी है और बेसर्मी जैसे हरकत भी किया जाता है यही चीज यही एक मुद्दा बन जाता है कुछ लोग कुछ नेताओं को यह चीज बुरा लगता है कि वो जो पांच म लगता है कि यह हिंदूतु का खिलाप है हिंदूतु के बगवा कलर करके यह अंग परदर्शन कर रही हाला कि बिरो तो हम भी करते हैं इसलिए कि यह बेसर्मी जैसे गाने को पहले पोस्ट किया जाता है इसके बेसर्मी जैसे गाने को पोस्ट करके यह बेसर्मी जैसे हाला अपना अंग परधर्शन करती है तो इसका बैकॉट करने का सपोर्ट तो हम भी करते हैं लेकिन ये नेताओं को ये नहीं समझ में आता है कि पांच मिनट का गाना में दस परकार का कलर चेंज होता है लेकिन उसको भागवा कलर मिल जाता है और उसको एक मुद्धा बना लिया जाता है हलाकि देश में इतना जाते गरीबी है इतना जाते बिरोजगारी है इन नेताओं को ये चीन नहीं दिखता है लेकिन दिपेश का पादिकोन का ये गाना का ये भागवा कलर का जो कुछ सकेंड के लिए दिखाया जाता है उसका एक बड़ा मुद्धा अब्विसाल बनाया जाता है यही गाना से बात यहां तक आ गई कि इसको पाइकोड किया जाए बलकि ये फिलिम आया ही नहीं ये भी मुद्धा उट रहा है कि ये फिलिम जिस हॉल में लगे उस हॉल को जला दिया जाए बता दू कि कुछ गाना में पहले भी यूज किया गया है भगवा का संसद निरवा दिनेश लाल यादव वो भी अपने गाने में भगवा कलर का यूज करते हैं और इस गाने में आकर मुद्दा क्यों बनता है यह हमको नहीं समझ में आता है अगर आप लोग को कुछ राय है तो कॉमेंट जरूर करें